नमस्कार आप देखें यूनीक वाइस न्यूज और मैं हूँ सुरिंदर शर्मा सियासत में कहा जाता है कि कोई पता नहीं कब कौन बदल जाए कब कौन कैसा बयान दे दे और कब कौन वो किसके उपर भरी पड़ जाए और किसका दाओ उल्टा और किसका दाओ सीधा पड़ ज ऐसे ही हालात जहिलने पड़ रहे हैं इस वक्त नैशनल कॉन्फरेंस और कॉंग्रेस गड़ बंदन हो वह दर असल यह कि पाकिस्तान की ओर से एक बयान आता है और उस बयान का असर जमु कश्मीर की राजनिती को पूरी तरह से गर्माता हुआ दिखाई देने लगा है बड़ी बात यह है कि जमु कश्मीर की सियासत इन दिनों ऐसे मुद्दों पर चल लिए है जमु कश्मीर में विधान सबाद चुनाव हो रहे हैं और ऐसे मोके पर पाकिस्तान की तरफ से एक बयान आना और उस बयान से जमु कश्मीर की सियासत हमें लगता है पूरी तरह से 90 डिग्री एंगल पर भूम गई है पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर ख्वाज आसिफ उनका हाल ही में एक बयान आया है कि 370 को लेकर और आप जानते हैं कि इस वक्त जमु कश्वीर में धारा 370 की बड़ी चर्चा चल लए है भाजिया इपंगाज करें और इसी 370 को लेकर पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर ख्वाज आसिफ एक नैशनल टीवी चैनल को इंटर नैशनल टीवी चैनल को एक इंटरव्यू देते हैं और उसमें ये कहते हैं कि 370 को लेकर कॉंग्रेज पाकिस्तान और नैशनल कॉन्फरेस एक ही पहलो पर है यानि एक ही इशू पर है और एक ही पेज पर है यानि एक ही ट्रैक पर है तो ये अपने आप में बहुत बड़ा बयान एक तरह से कहें कि पाकिस्तान की तरफ से कॉन्फरेस को इस बयान में शामिल करना और ये कहना कि 370 को लेकर पाकिस्तान कॉन्फरेस और नैशनल कॉन्फरेस की एक ही सोच है हम एक ही ट्रैक पर है और उसको लेकर अब जमू कश्मीर की स्यासत पूरी तरह से उफान पर है पूरी तरह से गर्माई हुई है नैशनल कॉन्फरेस के सीने नेता जमू कश्मीर के मुख्यमंदी रहे डक्टर फारुक अब्दुल्ला उनको इसका जवाब देने के लिए सामने आना पड़ा और ये कहना पड़ा कि वो भरती है वो इंडियन है और पाकिस्तान के इस बयान से उनका कोई लेना देना नहीं है कॉंगरस भी इस वक्ट जो अब वो डिफेंसी मोड पर है और अमिच्च शाह या भरती जनता पार्टी इस वक्ट जो है वो बड़ी आक्रमक मुद्रा में है और कॉंगरस और नेशनल कॉंफरेंस को लेकर आप जानते हैं कि भरती जनता पार्टी पहले ही कई सवाल खड़े कर रही है यह खास तोर पर अगर हम अमिच्च शाह की बात करें ग्रहमंत्री की तो उन्होंने जब यह गडबंदन बना था और जब यह गडबंदन वजूद में आया था अमिर्ष शाह ने बाकाइदा प्रेस कॉंफरेंस की और अमिर्ष शाह ने बाकाइदा जो अब वो एक नोट निकाला और उसमें दस सवाल पूछे गए कॉंग्रस पार्टी से और National Conference के Manifesto का हवाला देकर वो सारी बाते वो सारे सवाल किये गए कि 370 को वापिस लाने की बात कर रही है National Conference कश्मीर से PS से हटाने की बात कर रही है जो जेलों में बंद हैं उनकी रिहाई की बात कर रही है जो Terror Links के मामले में जिन लोगों को छोड़ा गया है उनको नोकरी पर बहाल करने की बात कर रही है तो Congress अपना स्टेंड बताए कि Congress क्या National Conference के इन मुद्दों में Congress जोब वो समर्थन कर रही है या Congress भी क्या इन सम मुद्दों पर अपना सपोर्ट कर रही है क्या इन सम मुद्दों को Congress भी वापिस लाना चाहती है तो उस वक्त भी ग्रैमांत्री अमीज शाह ने इस कोलीशन को लेकर कोलीशन के वजूद को लेकर सवाल उठाए और आज हमें लगता है कि जो पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर खौजाफसी आसिव की तरफ से जो बयान दिया गया है उसको लेकर नैशनल कॉंफेर्स और कॉ बयान ने अब बड़ी मुश्किल जो है वो पैदा कर दी है बड़ी बात यह है कि अब भारती जनता पार्टी के नेताओं को ये कहने का मौका मिल गया है कि देखिए हम तो शुरू से कहते थे कि कॉंग्रस नैशनल कॉंफेर्स और पाकिस्तान एकी भाशा बोलते हैं और आ एक ही विचारधारा के हैं 3070 को लेकर यहनि एक ही आड़ारेजी रखते हैं एक ही ट्रैक पर जो है वो चल रहे हैं और उसके बाद नैशनल कॉंफेर्स भी डिफेंसीब पर आ गी है और भारती जनता पार्टी ओफेंसीब पर आ गी है अब इस गटबंदन पर सवाल उठा रही है पहले वे सवाल उठाए जा रहे थे लेकिन अब सवालों की बोचार और जादा तेज तीवर और तीक ही हो गई है अब उस पर जैसा हमने बताया कि फारुक अबदुल्ला के रहे कि मैं तो हिंदोस्तानी हूँ मैं प्योर इंडियन हूँ और इस बयान का हमारा कोई लेना देना नहीं है कि दूसरे किसी मुल्क में बैठा हुआ जो मंत्री है जो नेता है वो क्या बोलता है ना तो हमारा उससे कोई सरोकार है ना ही उसके उपर हमारा कोई कंट्रोल है तो यह कहना है फारुक अबदुल्ला का और ग्रैमंत्री अमिश्या ने कहा है कि कॉंग्रस और पाकिस्तान है सेम इंटेंशन्स यनि कॉंग्रस और पाकिस्तान की एक ही इंटेंशन्स है कि जमु कश्मीर को डिस्ट करना भारत की डिमोक्रेसी को डिस्टरब करना आतमबाद को बढ़ावा देना अलगावाद को बढ़ावा देना ये सारे आरोग ग्रह मंत्री अमिश्या ने कॉंग्रस के उपर लगाए हैं और हमें लगता है कि कई बार ऐसे बयान जो है वो यहां बैटे लोगों के लिए ने दिनों में दूसरे चल्ण का मद्दान 25 स्ट्टम्र को है और 34 चल्ण का मद्दान जो हो एक अक्तूबर को है और इन दिनों में ये बयान अबी काफी जादा इस पर चर्चा होगी जादा इस पर war पलड़वार होंगे और national conference اور Congress के लिए पाकिस्तान के Defense Minister के इस बयान ने का